Redmi Note 8 Pro के लिए Stable Gcam 7.3 और 6.1 के बारे में बताने वालो हूँ जिसमें आपको सभी वीडियो वगेरा सब कुछ perfectly work होती हुए मिल जाएगी और यहाँ पर इसमें आपको camera वगेरा सब कुछ बिल्को fine चलता हुआ देखने को मिलेगा तो दोनों के बारे में बताना वालो हूँ इस वीडियो में तो इस वीडियो का हैने तक देखते रहिए तो मेरे नामे कुल विशिन और आप देख रहे की के वर्ड तो सबसे पहले बता दू मैंने आपको discussion में link दे रखके तो आपको दो चीज़ डाउनलोड करनी पड़ेगी एक तो APK और दूसरी है config तो सबसे पहले आपको जो भी आपके phone में Gcam डला हुआ है सबसे पहले उसको uninstall करना होगा uninstall करने के बाद आपको जो APK आपने डाउनलोड करी है Gcam 6 की या फिर 7 की तो उसको आपको install करना हुआ जैसे कि मैं यहाँ पर आपको 6 install करके दिखाता हूँ जो कि एकदम stable है जिसमें सब कुछ perfectly work कर रहा है बस आपका सब्समें slow motion work नहीं कर रहा है जो कि mostly सभी Gcam में सभी smartphone में work नहीं करता है तो यह कोई नई बात नहीं है लेकिन इसमें MediaTek के processor होने की वज़े से अब भी इसमें सब कुछ Gcam के सारे features जो है वोग चल रहा है तो जैसे आप इसको download कर लेंगे और इसको install कर लेंगे इसके बाद आपको configuration file जो मैंने आपको download की link दे रहे है वह से download करने के बाद आपको अपने file manager में जाना होगा और यहां पर आपको दिखेगा folder Gcam अगर नहीं दिखता तो एक folder बना लेना capital G, capital C और AM इस तरह से folder बनाकर यहां पर आपको configs की folder बनाना होगा जैसे कि इसमें दिख रहा है तो यहां पर configs के folder बनाकर इसमें वो file paste कर देना है जो कि मैंने दे रहा है और अगर आपने Gcam 7 डाउनलोड कर रहा है तो यह file बनानी होगी configs 7 यह folder बनाने के बाद इसमें वो file paste कर देनी होगी तो यहां पर फिलाल मैं आपको Gcam 6 के बारे में दिखा रहा हूँ इसके बाद मैं Gcam 7 के बारे में दिखा हूँगा तो यहां पर आपको side में tap करना होगा और यहां पर आपको configuration file select करनी होगी जैसे कि मैंने KK word वाली file को select करके restore कर दिया है अब इसे restore करने के बाद आपका camera जो perfectly work करे कोई भी lag देखने को नहीं मिलेगा वीडियो mode देखें वीडियो mode भी perfectly work करेगा और natural colors देखने को मिलेगा colors जो ओवर saturated वागरा नहीं देखने को मिलेगे night side वागरा सब कुछ work करता हो दिख जाएगा फ्रेंट में portrait भी आपको work होता है दिख जाएगा मला इसमें perfectly gcam चल रहा है जो कि snapdragon वाले प्रोसेसर में चलता था मला आपको कोई भी परिशानी नहीं होगी फ्रेंट camera कर लो चाहे back camera कर लो और यहाँ पर अगर आपको इसमें लॉंग प्रेस करेंगे यह camera change करना वाला तो आपका यह wide angle में camera जो हो जाएगा और यह फिर से long press करेंगे तो आपका normal camera सुच हो जाएगा अगर आप इसमें wide angle wide angle की जगा macro में करना चाहते है settings में जहांकर macro lens को on कर देना तो भाई यह था हमारे Gcam 6 जिसमें सब कुछ perfectly work कर रहा है अब माँ बात करता हूँ Gcam 7 जैसे सबसे पहले आपको $100 का एक giveaway के बारे में बता दे तो मतलब लगबख 7000 का giveaway चल रहा है wonder share की तरफ से जिसका नाम है mobile trans to samson contest जिसमें आप थ्री वे से participate कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको सबसे पहले दिखेगा learn and get discount तो यहाँ पर आप इसके tips and tricks जान सकते हैं और 20% off का जो है वह trans product पर पा सकते हैं और दूसरा जो है वह आपका quiz है उनके आपको सवाल के चवाब देने होंगे यहाँ पर जोईन ना उपर जाकर आप जोईन कर सकते हैं और आंसर दे सकते हैं और मौका पा सकते हैं जीतने का तो सारी डिटेल्स आपको सबसे उपर discussion मिल जाएगी इनके और भी products आपको देखने को मिलते हैं जो कि wonder share की तर एसी इंस्टॉल करना है बस फर्क इतना रहेगा आपको कन्फिक फाइल जो है वह यहाँ पर कन्फिक 7 के फोल्डर में इंस्टॉल पेस्ट करनी होगी जैसे कि मैंने करके हैं तो मैं फटा-फट से इसको इंस्टॉल करके आपको दिखा देता हूं तो पहले जो भी जी कैम ह इसमें डालना तो इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पर जी केम में खोलता हूं और इहां पर इसको लाओ करता हूं और हापर हमारा कैमरा तो फिलाल चल चुगा लेकिन इसकी कैमरी सेटिंस वगएर अच्छी करने के लिए अब इसके बाद बाद भाई इसमां आपको इस जी कैम 7.3 है जो कि आज ही इसका बीटा आया था तो आज पहला बीटा इसके लिए टेस्ट करा गया था और यह उन्हीं डेवलपर की तरफ सा है जिन्होंने जी कैम बाकी शाओमी रैड्मी नोट 8 प्रो के लिए काम शाओमी बोल आप तो रैड्मी की हो चुका है तो फ कैमरे में जैसे स्विच करेंगे तो यहां पर लैक देखने को मिल रहा है लेकिन जैसी मैं कुछ टाइम बाद उसकी कन्फिग्रेशन फाइल और एपी कर दूंगा उसके बाद आपका यह बी स्मूथली पर्फेक्टली वर्क करेगा तो यह थी हमारे जी कैम 7 और 6 की कहानी रेड्मी नोट 8 प्रो के लिए तो फिलाल जी कैम 6 कम्प्लीटली स्टेबल है अगर आप बिल्कुल स्टेबल जी कैम यूज करना चाते है तो जी कैम 6 को डाउनलोड कर लिए बिल्कुल मक्खन तरह से बिल्कुल बढ़या तरह से आपको फोटोस कैप्चर करके देगा और अगर आपको 7 टेश्ट करना है तो आप टेश्ट कर सकता है मैंने लिंक दे रखे हैं लेकिन एक दो दिन बाद आपको उसकी स्टेबल की लिंक भी उसी वेब साइट पर जाकर देखने को मिल जाएगी मैंने और भी वीडियोस बना रहिके जी कैम की ये देख सकते हैं और भ वीडियोस आने वाली चैनल सुब्सक्राइब कर सकते हैं